हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे तुला राशिफल के लोग कैसे होते हैं। ये प्राकृतिक रूप से उम्दा अदाकार होते हैं। राशि कैलेंडर में इस चिन्ह पर पहुंचकर यह ध्यान देंगे कि पिछली छह राशियां दुनिया के साथ व्यक्तिगत संपर्क पर ध्यान केंद्रित करती हैं, जबकि दूसरी ओर पहली छह राशियां खुद पर ध्यान केंद्रित करती हैं। और तुला में जन्मे जातक के लिए यह अक्सर देखा जाता है कि ये अकेले रहने से नफरत करते हैं। ये बातचीत शुरू करने और सामाजिककरण पसंद करते हैं और खुद को लोगों से घिरा हुआ रखते हैं और तेज़ी से कैसे दूसरों के संबंध कैसे विकसित करें इस पर ध्यान केंद्रित करते हैं। एक जोड़ा अगर यह प्रयास करे तो ज़्यादा बेहतर होता है, बजाय कि व्यक्तिगत प्रयास के, यह इनका विश्वास होता है। अतः जब ये जोड़े में होते हैं तो बेहतर प्रदर्शन करते हैं, फिर चाहे वो घर हो या कार्यालय। तुला राशि के जातक सार संग्रह करना, संतुलन, सद्भाव और निष्पक्ष खेलने की भावना से ओतप्रोत रहते हैं। उद्देश्य और बस तुला राशि के जातक सबके लिए अच्छा करना चाहते हैं। ये विवादों को निपटाने में कुशल होते हैं और इनमें न्याय की गहरी भावना होती है। निष्पक्षता की यह लगन इनकी व्यक्तिगत ज़रूरत होती है। संघर्ष और टकराव से बचने के लिए चतुर रणनीतिकार और आयोजक ये जानते हैं कि कैसे चीज़ों को अत्यंत शिष्टता के साथ किया जाता है। तुला राशि के जातक अपने दिमाग का अच्छा उपयोग करना जानते हैं। ये अपने विचारों का दूसरों के साथ संचार करके आनंद लेते हैं। ये दूसरों को बेहतर तरह से जानने के लिए एक उचित तरीका अपनाते हैं। निष्पक्ष तर्क करने के लिए ये कूटनीतिक और समझौते का रास्ता अपनाते हैं। अगर ये इन सभी के एक संयुक्त प्रयास के रूप में वांछित प्रदर्शन करने में विफल रहते हैं। ये कभी जबान के कड़वे नहीं होते। इनके साथ शायद ही कभी ऐसा हुआ हो कि इनके विरोध का सामना करना पड़ा हो। अगर इनके सामने ऐसी स्थिति आ जाए तो ये ठंडे दिमाग से और गहरी सांस लेकर सहयोग की भावना के साथ सभी विकल्पों पर विचार करते हुए कार्य करते हैं। इनका यह गुण उन्हें अनेक करियर विकल्पों के लिए अनुकूल बनाता है। इसी के साथ आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।